हेलो दोस्तों, welcome to GATE ACADEMY and Advait education. देखिए, ARTO की जो क्लासेस है सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल से GATE ACADEMY के लाइव ऐप पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। जितने भी लोग ARTO की तैयारी कर रहे हैं वो जल्दी से जल्दी जाइए। अगर आप अपने प्रिपरेशन को सिस्टमेटिक वे में करना चाहते हैं हमारे साथ, तो जल्दी से जल्दी जाइए और रजिस्ट्रेशन करवाइए। देखिए, आज की क्लासेस में जो Thermodynamics से प्रीवियस, प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आए हुए थे, प्रीवियस जब रिक्रूटमेंट इसका आया था तो उसमें Thermodynamics के जो क्वेश्चन आए थे उसका हम क्या करते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं उसके कॉन्सेप्ट के साथ। देखिए, इस क्वेश्चन को बताने से पहले देखिए Thermodynamics में जो हम देखते हैं प्रोसेसेस, Thermodynamics में हम क्या देखते हैं, प्रोसेसेस। देखिए, Thermodynamics से बहुत सारे टाइप्स प्रोसेस आप लोगों ने देखा होगा, जिसमें कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस जिसको आइसोकोरिक प्रोसेस बोलते हैं, कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस जिसको आइसोबोरिक प्रोसेस बोलते हैं, आइसोथर्मल प्रोसेस जिसको कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस जिसको आइसोथर्मल प्रोसेस बोलते हैं। इन सभी प्रोसेसेस को डिफरेंट डिफरेंट क्या होता है, नॉमेनक्लेचर दिया गया है, जिसमें क्या होते हैं स्टूडेंट जो है क्या होते हैं, पजल्ड हो जाते हैं। देखिए, एक तो इक्वेशन होता है PV to the power K equal to C, ये कांस्टेंट है। यहां पर अगर K की वैल्यू को चेंज करते जाया जाए, अगर सपोज मान लो कि मैं यहां पर K की वैल्यू को 1 अज्यूम करता हूं, यहां पर मैं K की वैल्यू को 1 अज्यूम करता हूं, तो क्या PV is equal to C हो जाएगा? क्या PV is equal to C हो जाएगा? पहला केस अगर मैं लेता हूं K is equal to 1, तो PV is equal to क्या हो जाएगा यहां पर C। PV is equal to C, इसका कहने का मतलब क्या है, प्रोसेस क्या है, आइसोथर्मल प्रोसेस। इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे बच्चों, आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर सिमिलरली मैं देखता हूं सेकंड कंडीशन में अगर मैं K की वैल्यू, सेकंड कंडीशन में अगर मैं K की वैल्यू को जीरो रख दूं तो क्या P V to the power zero is equal to C, और अगर मैं इसको आगे और सिंप्लीफाई करूं तो P इक्वल टू क्या हो जाएगा, C हो जाएगा। क्या P is equal to C हो जाएगा क्या? अब जब ये P is equal to C हो गया तो इसको मैं क्या बोलता हूं, constant pressure process, constant pressure process, इसको मैं क्या बोलता हूं, constant pressure process, constant pressure process. और कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस के बहुत सारे नाम है, देखिए इसको ध्यान से सुनने का। Constant pressure process, isobaric process, isobaric process, इसी को बोलते हैं आइसोपिस्टिक प्रोसेस, इसी को क्या बोलते हैं, isopiestic process. Constant pressure process को क्या बोलते हैं, आइसोपिस्टिक प्रोसेस। तो इसके तीन नाम है, इसको आपको ध्यान रखना है। अगर मैं इस K की वैल्यू को, अगर मैं इस K की वैल्यू को अगर मैं इस k की वैल्यू को इनफाइनाइट रखता हूं यहां पर, तो P V to the power क्या हो जाएगा, infinite is equal to C। और ये इसको आगे और सिंप्लीफाई करूं मैं तो ये क्या हो जाएगा, V equal to क्या हो जाएगा, C। मतलब ये कौन सा प्रोसेस हो गया हमारा, ये कौन सा प्रोसेस हो गया हमारा, constant pressure process, sorry constant volume process. ये क्या हो गया हमारा, कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस। और कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस के भी डिफरेंट डिफरेंट नाम है, जिसको हम लोग बोलते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक प्रोसेस, और इसी को बोलते हैं आइसोमेट्रिक प्रोसेस। इसी को हम क्या बोलते हैं, आइसोमेट्रिक प्रोसेस। इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों, आइसोमेट्रिक प्रोसेस। अगर मैंने क्या रखा, K की वैल्यू को वन रखा तो यहां पर PV to the power C, K की वैल्यू जीरो रखा तो आपको क्या मिला, कांस्टेंट प्रेशर। K की वैल्यू को इन्फिनाइट रखा तो हमको क्या मिला, कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस। अगर मैं K की वैल्यू को फोर्थ, अगर मैं देखता हूं K की वैल्यू को अगर मैंने लिखा फोर्थ, फोर्थ, अगर इफ K की वैल्यू को मैं कंसिडर करता हूं कि ये n है तो PV to the power n is equal to C, और इसको मैं क्या बोलता हूं, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस, इसको मैं क्या बोलता हूं, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस। अगर मैं इस K की वैल्यू को, अगर मैं इस K की वैल्यू को गामा पुट करता हूं तो PV to the power gamma is equal to क्या हो जाएगा, C, और PV to the power gamma is equal to C is equal to क्या रखता हूं मैं, ये क्या हो जाएगा हमारा एडियाबेटिक प्रोसेस, एडियाबेटिक प्रोसेस। इस प्रोसेस को मैं क्या बोलता हूं, एडियाबेटिक प्रोसेस। इस प्रोसेस को मैं क्या बोलता हूं, एडियाबेटिक प्रोसेस। देखिए ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, ये कॉन्सेप्ट जो है आपको पता होना चाहिए, जो Thermodynamics का क्या है, बेसिक कॉन्सेप्ट है। इसी कॉन्सेप्ट को रिलेट करके जो प्रीवियस ईयर में ARTO में आपका जो क्वेश्चन आया था वो क्वेश्चन ये था। अभी देखिए एज इट इज क्वेश्चन जो है हमारा आया था, यहां पर क्वेश्चन ये था, क्वेश्चन ये था कि in a polytropic process PV to the power n is equal to constant. इसने क्या बोल दिया बच्चों, इसने क्या बोल दिया यहां पर, PV to the power n is equal to constant है, और इसने क्या बोल दिया, n is equal to जब आप जीरो पुट करेंगे, n is equal to आप जीरो पुट करेंगे तो क्या होगा यहां पर, जैसे ही आप n is equal to zero put कर दो, यहां पर n is equal to zero put कर दीजिए, यहां पर जीरो इज इक्वल टू c, तो p is equal to क्या हो जाएगा, प्रेशर यहां पर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो क्या इसको मैंने आपको बताया था क्या, क्या इसको मैंने आपको बताया था क्या, इसको मैंने आपको बताया था कि अगर हम एन के की वैल्यू को जीरो रखेंगे तो ये क्या होता है, हमारा कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस होता है। इसी को हम आइसोबारिक भी बोलते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, आइसोपिस्टिक प्रोसेस भी बोलते हैं। तो देखते हैं हमारा आंसर में क्या आएगा। यहाँ पे देखो, कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस होगा क्या? नहीं। कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस होगा क्या? नहीं। आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होगा क्या? नहीं। देखिए कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस में क्या होता है, वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस मतलब क्या हो जाएगा, इसको आइसोथर्मल प्रोसेस भी बोलते हैं। आइसेंट्रोपिक प्रोसेस मतलब क्या होगा, यहां पर एंट्रोपी कांस्टेंट होगा। कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस वही हमारा क्या था, आंसर था, constant pressure process. Isenthalpic process में क्या होगा, यहां पर एंथैल्पी क्या होगा, यहां पे कांस्टेंट होगा। तो ये ई ऑप्शन भी क्या होगा, गलत होगा। तो आंसर क्या आएगा इसमें, D for Delhi is a correct answer. तो इसी तरह के कॉन्सेप्ट के साथ एआरटीओ की क्लासेस जो है लगातार 16 अप्रैल से एवरी डे 7 टू 8 आवर जो है चल रही है। तो जल्दी से जल्दी जाइए, रजिस्ट्रेशन करवाइए और अपना एक सीट निश्चित कीजिए। तो इसी कॉन्सेप्ट के साथ हम फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।